हेलो स्टूडेंट, मैं एकता सिंह आप सभी का Gyan Chaitanya चैनल में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज के इस वीडियो में हम तुग़लक़ वंश यानी कि 1320 से लेके 1412 तक जो है हम यहाँ पर जो है स्टार्ट करेंगे तुग़लक़ वंश को। खिलजी वंश हमारा कंप्लीट हो गया है, तो जिसने नहीं देखा है पहले वो वीडियो देखें, उसके बाद जो है इस वीडियो से शुरू करें। इब्न बतूता तुगलकों को तुर्कों की कोरान काराना शाखा का बताता है। कोरोना तुर्क एवं मंगोल की मिश्रित जनजाति थी। तुग़लक़ किसी जाति का नाम ना होकर गयासुद्दीन सुल्तान गयासुद्दीन का व्यक्तिगत नाम था, इसलिए इतिहासकारों ने सुविधा के अनुसार संपूर्ण को तुग़लक़ वंश का नाम दे दिया। तुगलकों ने दिल्ली सल्तनत में सबसे लंबे समय तक जो है शासन किया, यानी चौरानवे वर्ष। चौरानवे वर्ष तक जो है तुग़लक़ वंश जो है चला, सबसे ज्यादा, सबसे कम खिलजी वंश। तो यहाँ पर सबसे पहले स्टार्ट करते हैं गयासुद्दीन तुग़लक़। इसका व्यक्तिगत ही नाम था, जैसे इतिहासकारों को सुविधा लगा तो तुग़लक़, ऐसे कोई वो नहीं है कि कोई जाति और उससे रिलेटेड नहीं है, इतिहासकारों ने इसका इस तरह से नाम रख दिया। गयासुद्दीन तुग़लक़ गाजी मलिक ने 1320 में खुसर खुसराव शाह को पराजित कर तुग़लक़ वंश की स्थापना की। इससे पहले वो उत्तरी पश्चिमी सीमा, उत्तरी पश्चिमी यानी वो राजस्थान, हरियाणा, पंजाब वाला जो क्षेत्र है पश्चिम, जहाँ से सारे आक्रमणकारी आए हैं, तो वहां पर जो है दीपालपुर यानी पंजाब का ये गवर्नर था। गयासुद्दीन एक हिंदू जाट महिला का पुत्र था। गयासुद्दीन एक हिंदू जाट महिला का पुत्र था। वह दिल्ली का प्रथम सुल्तान था। वह दिल्ली का प्रथम सुल्तान था जिसने अपने नाम के साथ गाजी या काफिरों का वध करने वाला शब्द जोड़ा था। यह उपाधि मंगोलों को पराजित करने के उपलक्ष्य में धारण की थी। उसने शराब की बिक्री एवं जुआ खेलने पर प्रतिबंध लगा दिया। यह संगीत विरोधी था। उसने अलाउद्दीन को कठोर नीति के स्थान पर उदारता की नीति अपनाई। खुतों, चौधरियों और मुकदमों को हक ए खोती, हक ए खोती के पुराने अधिकार लौटा दिए गए। तो अलाउद्दीन की बहुत कठोर नीति थी और उस नीति को क्या कर दिया उसने, उदार बना दिया, मतलब वो जो चीजें उसने की थी उसको वापस से हटा के जो पुरानी व्यवस्था थी वही लागू कर दी। किंतु किस्मत एक होती का अधिकार नहीं दिया। लेकिन यहाँ पर जो है हक एक होती तो पुराने अधिकार लौटा दिया किसको, खुद तो चौधरी और मुकदमों को, किंतु किस्मत एक होती का अधिकार नहीं लौटाया।
मुबारक शाह द्वारा शुरू की गई जागीर व्यवस्था को उन्होंने जारी रखा। गयासुद्दीन ने भूमि नाप की अलाउद्दीन के समय से जारी प्रथा को त्याग कर उसके स्थान पर गल्ला बटाई और नस्क प्रथा को पुनः शुरू किया। उसने भू राजस्व में राज्य की मांग का आधार हुक्म ए मसाहत के स्थान पर हुक्म ए हौसला, हुक्म ए, अब ये भू राजस्व व्यवस्था से संबंधित है, हुक्म ए मसाहत और हुक्म ए हासिल। तो ये पैदावार के अनुरूप हुआ करती थी, जैसी पैदावार उसी के अनुसार भू राजस्व दिया जाता था। तो यहाँ पर जो है हुक्म ए मसावत के आधार के स्थान पर उसने हुक्म ए हासिल जो है के अनुरूप उसने काम किया, जिसमें फ़सल के नुकसान को समायोजित करने के प्रावधान भी थे। वह दिल्ली सल्तनत का प्रथम सुल्तान था जिसने कृषकों को प्रति सहयोग व उदारता का दृष्टिकोण अपनाया। भूमि कर कम कर एक बटा तीन कर दिया एवं ऋणों की वसूलू, वसूली को क्या कर दिया, बंद कर दिया। उसने ये आदेश दिया कि भू राजस्व एक बार में एक बटा दस या एक बटा ग्यारह ही बढ़ाया जाएगा। चारागाहों पर अलाउद्दीन द्वारा लगाए गए कर को भी वापस ले लिया और सिंचाई हेतु नहर निर्माण करने वाला प्रथम शासक गयासुद्दीन तुगलक ही था। और नहरों का जाल बिछाने वाला कौन सा शासक था? तो तुगलक वंश का फिरोज शाह तुगलक था। किसानों की स्थिति सुधारने, कृषि उपज बढ़ाने, कृषि योग भूमि विस्तार हेतु उसने प्रयास किए। ये गयासुद्दीन की भू राजस्व व्यवस्था के पुनर्गठन के प्रमुख उद्देश्य थे। यातायात व सल्तनत कालीन डाक व्यवस्था में भी सुधार कर संगठित, व्यवस्थित एवं तीव्र बनाने का श्रेय जो है गयासुद्दीन को जाता है। बर्नी के अनुसार गयासुद्दीन के काल में भिखारी भी काम धंधों में लग गए थे, काम धंधों में लग गए थे। न्याय व्यवस्था को उदार बनाया और बर्नी ने न्याय व्यवस्था का उल्लेख करते हुए कहा कि गयासुद्दीन तुगलक के शासनकाल में एक भेड़िया भी एक भेड़ की तरफ़ नहीं देख सकता था। थर्टीन ट्वेंटी टू में, थर्टीन ट्वेंटी टू में गयासुद्दीन ने शहजादे जौना खां मोहम्मद बिन तुगलक को दक्षिण विजय के लिए भेजा। जौना खां ने वारंगल व मदुरा को दिल्ली सल्तनत में मिला लिया। इसमें वारंगल तेलंगाना प्रथम था और वारंगल का नाम जो है सुल्तानपुर रखा। अलाउद्दीन ने दक्षिण के राज्यों से सिर्फ़ अधीनता स्वीकार करवाई, लेकिन गयासुद्दीन ने दक्षिण राज्यों को सल्तनत में मिलाना शुरू किया। अतः खिलजी काल की तुलना में एक, यह एक महत्वपूर्ण विदेशी नीति का परिवर्तन था।
गयासुद्दीन ने लगभग संपूर्ण दक्षिण भारत, सिर्फ़ काम्पिल को छोड़कर दिल्ली दिल्ली सल्तनत में मिला लिया। उसने दिल्ली सल्तनत का क्षेत्रीय विस्तार अधिक हो गया और जिसके कारण असंख्य विद्रोह हुए एवं सल्तनत क्या हो गई, कमज़ोर हो गई। वहीं अगर खिलजी काल में देखें तो उन्होंने सिर्फ़ जो है अपनी विजय वहाँ पे स्थापित की थी, लेकिन जो है वहाँ से टैक्स वसूला था, ना कि डायरेक्ट वहाँ पे मिलाया था दिल्ली सल्तनत में। तो इन्होंने ये एक काम किया जिसके कारण बहुत सारे विद्रोह हुए और सल्तनत कमज़ोर हुई। थर्टीन ट्वेंटी फोर में मंगोल शीर मुलग मुगल ने भारत पर आक्रमण किया, जिसे सामाना के सूबेदार मलिक शादी ने हरा दिया। गयासुद्दीन का अंतिम सैन्य अभियान जो है बंगाल के विरुद्ध था और यहीं से फिर वो वापस लौटते हैं और जो है वो कहते हैं कि हुजूर अभी दिल्ली दूर है। तो बंगाल से ही अंतिम था ये, वहाँ से जो है बलबन के पुत्र बुगरा खां के समय से ही बंगाल स्वतंत्र चल रहा था और बंगाल अभियान जाने पर ही पहले दिल्ली में मजलिस ए हुक्मराम कायम किया। और बंगाल से लौटते समय गयासुद्दीन ने तिरहु, तिरहुत यानी मिथिला के शासक हर सिंह देव को पराजित किया। गयासुद्दीन का सूफी संत निजामुद्दीन औलिया से मनमुटाव था, पहले ही था। और बंगाल अभियान से लौटते समय औलिया ने गयासुद्दीन के बारे में कहा था कि दिल्ली अभी दूर है, हुनूस दिल्ली दूर है। तो दिल्ली के समीप जो है तुगलकाबाद के पास अफगानपुर गाँव में गयासुद्दीन के स्वागत के लिए निर्मित लकड़ी का एक महल बनाया गया था। 1325 में गयासुद्दीन की मृत्यु वहाँ पर वो महल गिरने से हो गई। इसे तुगलकाबाद में ही दफना दिया गया। अफगानपुर के लकड़ी के मंडप का निर्माण करता जो है शिल्पी अहमद आयाज था, जिसे राजकुमार जौना खां ने, या जौना खां यानी गयासुद्दीन के स्वागत के लिए बनवाया गया था। तो जो लकड़ी का मंडप गिरा था, अफगानपुर के लकड़ी के मंडप के निर्माता जो शिल्पी हैं वो है अहमद आयाज। इब्न बतूता इसके लिए जौना खां को जिम्मेदार मानता है, बर्नी व फरिश्ता इसे मात्र दुर्घटना मानते हैं। तो इब्न बतूता कहते हैं कि जौना खां इसमें जिम्मेदार था। गयासुद्दीन ने आर्थिक अपराधों व बकायदा बकाया राजस्व व ऋण वसूली के लिए दिए जाने वाले शारीरिक दंड की प्रथा को त्याग दिया। गयासुद्दीन ने तुगलकाबाद के किले का निर्माण करवाया। गयासुद्दीन ने अलाई अमीरों को ख्वाजा ताश सहदास एवं अर्धदास घोषित किया। अमीर खुसरो के अनुसार गयासुद्दीन सौ पंडितों का शिरोवस्त्र अपने राजमुकुट के नीचे धारण करता था।
गयासुद्दीन ने अलाउद्दीन के विपरीत उदार की नीति अपनाई, जिसे बर्नी ने रस्म मियाना, जिसको बर्नी ने रस्म मियाना यानी मध्यपंथी नीति कहा है। अब मोहम्मद बिन तुग़लक़ को देख लेते हैं, 1325 से लेके 1351, 1325 से लेके तेरह सौ इक्यावन ईस्वी तक। मोहम्मद बिन तुग़लक़ दिल्ली सल्तनत का सर्वाधिक विद्वान, विवादित व विरोधाभासों से युक्त सुल्तान था। उसका उपमान, वो उसका जो उपनाम था अब्दुल मुजाहिद था। अब्दुल मुजाहिद मोहम्मद बिन तुग़लक़ का ही नाम था। जैसे घर में अलग नाम से उपनाम हो गए तो उसी तरह से इनका भी था। बलबन के लाल महल में इन्होंने क्या किया? राजारोहण किया। इसके समय में एक मंगोल आक्रमण अलाउद्दीन तरमाशीरीन, मंगोल आक्रमण हुआ तरमाशीरीन, अलाउद्दीन तरमाशीरीन के नेतृत्व में हुआ और 1327 में हुआ, जो अंतिम मंगोल आक्रमण था। किंतु फरिश्ता के अनुसार सुल्तान ने मंगोल नेता को संभवतः घूस देकर लौटा दिया, जबकि सामी के अनुसार मंगोल हार गए थे। बर्नी इस आक्रमण का उल्लेख नहीं करता है। अब्बास द्वारा रचित मसालिक अल अबसार नामक अरबी रचना मोहम्मद बिन तुग़लक़ के काल में लिखी गई थी। इससे इस काल की प्रमाणिक जानकारी मिलती है। तो अब्बास द्वारा जो है मसालिक उल अबरास नामक जो है अरबी रचना लिखी गई और मोहम्मद बिन तुग़लक़ के काल में लिखी गई। राजमुंद्री अभिलेखों में जौना खां को दुनिया का खान कहा गया है। मोहम्मद बिन तुग़लक़ की योजनाएँ देख लेते हैं, यहाँ से भर भर के क्वेश्चन यूजीसी नेट में पूछे जाते हैं। तो बर्नी सुल्तान की पाँच प्रमुख योजनाओं का विशेष रूप से उल्लेख है। सबसे पहले दोआब में वृद्धि कर 1325 से लेके 1326 तक ये रहती है, करवाई गई थी दोआब में वृद्धि कर। फिर उसके बाद देवगिरी को राजधानी बनाना 1327 में, और सबसे पहले दोआब वृद्धि हो गई, फिर राजधानी परिवर्तन हो गई, फिर सांकेतिक मुद्रा का प्रचलन तेरह सौ उनतीस में। खुरासान अभियान जो है 1332 से लेकर 1334 ईस्वी तक, और लास्ट में है कराचिल अभियान। ये पाँचों के पाँचों सेम हमें इसी क्रम में याद करके रखना है, यहाँ से भर भर के क्वेश्चन आते हैं। तो एक बार फिर से देखते हैं, दोआब में वृद्धि कर हो जाती है, फिर वो सोचते हैं राजधानी परिवर्तन करने चले जाते हैं। राजधानी परिवर्तन होने के बाद वो कहते हैं कि मुद्रा परिवर्तन कर लेते हैं, मुद्रा करने के बाद फिर खुरासान अभियान के लिए चले जाते हैं और कराचिल अभियान के लिए।
दो अब एक एक करके देखते हैं। दोआब में वृद्धि कर व कृषि विकास की योजनाएँ। तेरह सौ पच्चीस लेके छब्बीस द्वार में कर वृद्धि की योजना की भी अकाल व महामारी की वजह से असफल हुए। दोआब में अकाल पड़ने के बाद सुल्तान ने दिल्ली छोड़कर सौ मील दूर गंगा के किनारे स्वर्ग द्वारी नामक शिविर में निवास किया था। वह ढाई वर्ष तक वहीं रहा। स्वर्ग द्वारी कड़ा नामक एकता के क्षेत्र में था। स्वर्ण द्वारी में ही उसने अपना उर्दू व मुअल्ला यानी शाही शिविर रखा। मोहम्मद बिन तुग़लक़ अकाल पीड़ितों को सहायता देने वाला दिल्ली सल्तनत का पहला सुल्तान था। वह प्रथम सुल्तान था जिसने अकाल संहिता व उसमूल बनाई थी। आगे देखते हैं। फ़सलों में चक्र, चक्रवर्तन विधि को अपनाया और मोहम्मद बिन तुग़लक़ ने कृषकों को सहा, सहायतार्थ दीवाने कोही की स्थापना की और तकाबी और सोनधार जो है ऋण भी दिए। दीवाने कोही की स्थापना मोहम्मद बिन तुग़लक़ ने की थी। आगे देखते हैं। अब राजधानी परिवर्तन देख लेते हैं। तो सुल्तान जो है राजधानी को दिल्ली से दक्षिण में देवगिरी ले गया व देवगिरी का नाम जो है दौलताबाद रखा। देवगिरी को कुव्वतुल इस्लाम भी कहा गया है। इसामी ने इसे काफिर एवं बर्नी ने नाकाम परियोजनाओं का कर्ता धर्ता कहा है। बर्नी ने कर्ता धर्ता, नाकाम परियोजनाओं का कर्ता धर्ता कहा है। फरिश्ता के अनुसार मोहम्मद मोहम्मद को सलाहकारों ने उज्जैन को राजधानी बनाने का सुझाव दिया। इसामी के अनुसार दिल्ली के नागरिकों की शक्ति को तोड़ने हेतु राजधानी हस्तांतरित की थी। देवगिरी सबसे पहले उसकी माँ मखदूम ए जहाँ को भेजा गया। लेन पुल स्टेन, स्टेनले लेन पूल कहता है कि दौलताबाद को एक गुमराह शक्ति का स्मारक चिन्ह कहा गया। दौलताबाद को गुमराह शक्ति का स्मारक चिन्ह, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इस स्टेन लेन, स्टेनले लेनपूल ने ये कहा था दौलताबाद के बारे में। इब्ने बतूता के अनुसार दिल्ली वासियों ने सुल्तान को धमकी भरे पत्र लिखे थे तथा उसे दंडित देना चाहा था। इब्ने बतूता लिखता है कि राजधानी परिवर्तन की आज्ञा देने के बाद उसने समस्त दिल्ली की तलाशी लेने की आज्ञा दी तो उसे मात्र एक ही अंधा और एक ही लंगड़ा व्यक्ति वहाँ पर मिला। बर्नी के अनुसार नई राजधानी को साम्राज्य के केंद्र में स्थित होने के कारण चुना था। बर्नी लिखता है कि नगर यानी कि दिल्ली इतनी तरह उजड़ गई थी कि नगर की इमारतों, महल और आसपास के इलाकों में एक बिल्ली या कुत्ता तक नहीं बचा था। आगे है सांकेतिक मुद्रा।
सांकेतिक मुद्रा जो है कांसे का टंका के चलन से राजकोष रिक्त हो गया था, क्योंकि उसमें कांसे के टंके का मूल्य चांदी के टंके के बराबर रखा। चांदी के टंके के बराबर रखा किसका? कांसे के टंके का मूल्य। व्यापारियों ने कांसे के टंके लेने से इनकार कर दिए, अतः सुल्तान को योजना बनानी पड़ी कि कांसे के टंके के बदले लोगों को चांदी के टंके दिए, जिससे राजकोष रिक्त हो गया। लोगों के पास कांसे के टंके बनाकर चांदी के टंके ले लिए। सांकेतिक मुद्रा पर अरबी और फारसी दोनों भाषाओं का प्रयोग मिलता है। यहाँ पर हिस्टोरियन सतीश चंद्र और यहाँ पर नोट दिया गया है कि मोहम्मद हबीब के अनुसार कांसे का प्रयोग जो है सर्वाधिक मुद्रा के रूप में किया गया था। बर्नी लिखता है कि प्रत्येक हिंदू का घर टकसाल बन गया था, मतलब वो खुद ही अपने अपने घरों में टकसाल खोल के जो है सिक्के बनाने लगे थे। तुगलकाबाद के सामने कांसे और टंकों का पहाड़ जैसा ढेर लग गया था। ईश्वर टोपा पहले इतिहासकार थे जिसने ये बताया कि चांदी की कमी का सामना करने के लिए उसने सांकेतिक मुद्रा चलाई थी। तो एक हिस्टोरियन है ईश्वर टोपा, ये उसने उन्होंने इस तरह से बताया। बर्नी ने तांबे का, फरिश्ता ने कांसे का, पीतल का प्रयोग का प्रयोग सांकेतिक मुद्रा बताई है। इसके अलावा एडवर्ड थॉमस ने मोहम्मद बिन तुगलक को धनवानों का राजकुमार यानी प्रिंस ऑफ मेमोनियर्स कहा है। धनवानों का राजकुमार एडवर्ड थॉमस ने कहा है। आगे देखते हैं, मोहम्मद बिन तुगलक से पूर्व 1216 में चीन के मंगोल शासक कुबलाई खां ने बारह सौ चौरानवे ईस्वी में फारस के शासक गोताखू यानी गो खात खां या के खत्तू खां कई कातू यानी गजन खां ने भी सांकेतिक मुद्रा चलाई। कुबलाई खां ने चीन में कागज़ की सांकेतिक मुद्रा चलाई थी। मोहम्मद बिन तुगलक को मुद्रा शास्त्री भी कहा जाता है। उसने सोने का एक नया सिक्का चलाया जिसको दीनार कहा गया। इब्न बतूता इसकी तौल जो है दो सौ ग्रेन बताता है। इसने एक अदली नामक सिक्के भी चलाए थे, 140 ग्रेन का चांदी का सिक्का चलाया था। खुरासान अभियान जो है 1332 में थर्टी फोर ईस्वी तक खुरासान जो अभियान के लिए वहां के सुल्तान अबू सैयद के विरुद्ध एक त्रिमैत्री संगठन बना, जिसमें शामिल थे मोहम्मद बिन तुगलक, मंगोल शासक तर मा शरीन एवं मिस्र का सुल्तान। मोहम्मद बिन तुगलक ने जल्दबाजी में खुरासान अभियान के लिए तीन तीन लाख सत्तर हजार की सेना तैयार कर उसे एक साल का अंतरिम अंतरिम वेतन जो है दे दिया था। बाद में यह अभियान ही नहीं हो पाया था।
कराचल या कराजल अभियान देखते हैं 1332 से लेकर 34 ईस्वी। कराचिल या कराजल अभियान आधुनिक कुमायूं खुसरो मलिक के नेतृत्व में हुआ था। विद्रोह देखते हैं। मोहम्मद बिन तुगलक के समय में दिल्ली सल्तनत का सर्वाधिक विस्तार हुआ व उसके समय में ही संपूर्ण दक्षिण भारत को जीत लिया गया व दक्षिण भारत स्वतंत्र हो गया। मोहम्मद बिन तुगलक के काल में सर्वाधिक जो है 34 विद्रोह हुए, जिसमें से अधिकतर जो है 27 दक्षिण में हुए थे। विद्रोह के कारण, कारणों में सबसे महत्वपूर्ण ये था कि वह आरंभिक काल में उलेमाओं के विरुद्ध निर्णय देता था। विद्रोह के बारे में एक बार सुल्तान ने कहा था, मेरा साम्राज्य रोगग्रस्त हो गया है और यह किसी इलाज से ठीक नहीं हो सकता। हकीम सरदर्द ठीक करता है तो बुखार हो जाता है। तो ये सुल्तान ने ऐसे कहा था कि मेरा साम्राज्य रोगग्रस्त हो गया है, मैं एक इलाज ठीक से नहीं होता, हकीम से दर्द ठीक करता है तो बुखार हो जाता है, बुखार ठीक करता है तो वो कुछ और हो जाता है। सर्वप्रथम विद्रोह सागर के इख्तियार जो है बहाउद्दीन गुरशाब ने 1326 में किया। गुरशाब को दक्षिण में स्थित आखिर हिंदू रजवाड़े काम्पिली के शासक काम्पिल देव ने शरण दी, तब काम्पिल को दिल्ली सल्तनत में मिला लिया गया। मोहम्मद बिन तुगलक के समय अवध के सूबेदार आइन उल मुल्क मुल्तानी का विद्रोह सर्वाधिक भयंकर था। आइन उल मुल्क ने इंशा ए मेहरू नामक पुस्तक लिखी थी। इस पुस्तक में फिरोज तुगलक की शासन व्यवस्था की जानकारी है। आइन उल मुल्क का एकमात्र विद्रोह था जिसे मोहम्मद बिन तुगलक ने क्षमा किया था। आगे देखते हैं। बंगाल में गयासुद्दीन मुल्तान में बहराम किशलू खां और बहराम आईबा एवं मावार में सैयद हसन खां ने विद्रोह किया। मदुरा यानी मावार में जलाउद्दीन हसन खां ने विद्रोह करके स्वतंत्रता की घोषणा कर दी और 1334 से लेकर 35 ईस्वी में स्वतंत्र हो गया, जो दिल्ली सल्तनत से स्वतंत्र होने वाला प्रथम राज्य था। तुगलक साम्राज्य के अवशेषों पर दक्षिण में विजयनगर व बहमनी साम्राज्य की स्थापना हुई। हसन गंगू ने 1347 ईस्वी में बहमनी साम्राज्य स्थापित किया और हरिहर व बुक्का ने 1336 ईस्वी में मोहम्मद बिन तुगलक के काल में ही विजयनगर साम्राज्य की नींव रखी थी। वारंगल में कन्हैया यानी कृष्ण नारायण ने विद्रोह किया। उसने दक्षिण में सौ गाँवों पर अमीर ए सादा नियुक्त किया। इन सादा अमीरों ने ही सर्वाधिक विद्रोह किए। सादा अमीर शाही सेवा में विदेशी अमीर थे। सादा अमीर ही दक्षिण में बहमनी राज्य की स्थापना से संबंधित है। सुल्तान के समय बंगाल, दिल्ली सल्तनत से पूर्ण रूप से स्वतंत्र हो गया। हाजी मलिक इलियास सुल्तान से पूर्ण रूप से स्वतंत्र हो गया। मलिक हाजी इलियास सुल्तान शमसुद्दीन के नाम से बंगाल का स्वतंत्र शासक बन बैठा। अंतिम विद्रोह जो है थर्टीन फिफ्टी वन में गुजरात में मोहम्मद बिन तुगलक के दास तगी ने किया। तगी के विद्रोह को दबाते समय सिंध के थट्टा में 20 मार्च 1351 को मोहम्मद की मृत्यु हो गई और जिस समय मोहम्मद की मृत्यु हुई उस समय उसके शिविर में नसरुद्दीन चिराग देहलवी जो है उपस्थित थे। मोहम्मद बिन तुगलक का धार्मिक दृष्टिकोण देख लेते हैं तो बलबन की भांति मोहम्मद बिन तुगलक भी सुल्तान को जिल्ले इलाही ईश्वर की छाया मानता था। उसके सिक्के पे अल सुल्तान जिल्ली अल्लाह अंकित है। मोहम्मद बिन तुगलक ने उलेमाओं के विरोध से परेशान होकर राजनीतिक मजबूरियों के कारण मिस्र के अब्बासी खलीफा से स्वीकृति पत्र प्राप्त किया। खुतबा व सिक्कों पर अपने नाम को हटवा कर उनके स्थान पर खलीफा का नाम अंकित करवाया। तेरह सौ इकतालीस में खलीफा के उत्तराधिकारी गयासुद्दीन मोहम्मद को मिस्र से दिल्ली बुलाकर सम्मानित किया। वह मिस्र से भिखारी की भांति जी जीवन जी रहा था। मोहम्मद बिन तुगलक के खिलाफ काजियों ने फतवे जारी किए। वह प्रथम मुस्लिम शासक था जिसने हिंदुओं के साथ सहिष्णुता का व्यवहार किया। उसे उगुल उलुग खां की उपाधि मिली थी। आगे देखते हैं। थर्टीन थर्टी सेवन में नगरकोट पर आक्रमण के समय उसने ज्वालामुखी मंदिर, नगरकोट में ज्वालामुखी मंदिर को नष्ट ने नहीं किया, जबकि फिरोज ने मंदिरों को नष्ट कर दिया। उसने हिंदुओं को उच्च पदों पर नियुक्त किया था। किसने? मोहम्मद बिन तुगलक ने। इसामी के अनुसार मोहम्मद बिन तुगलक जो है प्रथम मुस्लिम शासक था जिसने होली और हिंदू त्योहारों में भाग लिया था। गंगा जल का पान भी किया था, मतलब गंगा जल भी पिया था। रतन नामक हिंदू को उसने सिंध का राजस्व अधिकारी जो है नियुक्त कर रखा था। रतन के अनुसार मोहम्मद बिन तुगलक ने एक हिंदू मंत्री साई राज को धारा का नायब वजीर तथा वाजरान इंद्री को गुलबर्गा का वजीर बनाया। मीर नारायण भी एक हिंदू पदाधिकारी था। वह प्रथम सुल्तान था जिसने सती प्रथा पर रोक लगाई। सुल्तान ने जैन विद्वान जिन प्रभु सूरी व राजशेखर का सम्मान कर धार्मिक उदारता का प्रमाण दिया। हिंदू योगियों व जैन संतों से परि परिचर्चा के मामले में वह अकबर का पूर्वगामी था।
वह जिन प्रभु सूरी के साथ जो है विचार विमर्श करता था एवं एक बार आधी रात तक बातचीत की। जिन प्रभु के मार्गदर्शन में ही शत्रु जय तथा गिरनार मंदिरों की यात्रा की थी। वह प्रथम सुल्तान था जिसने माउंट आबू में स्थित जैन मंदिरों में दर्शन किए। जैन मुनियों के लिए आरामगाह यानी उपाश्रय के निर्माण का फरमान जारी किया। मोहम्मद बिन तुगलक के बारे में विद्वानों के मत है कि बदायूनी कहता है कि मोहम्मद बिन तुगलक की मृत्यु पर लिखा, लिखता है कि सुल्तानों को अपनी प्रजा से और प्रजा को सुल्तान से क्या हो गई, मुक्ति मिल गई। ये बदायूं का कथन था। एल्फिस्टन मानते हैं कि मोहम्मद बिन तुगलक में पागलपन का कुछ अंश विद्वान था। हेवेल, एडवर्ड थॉमस और स्मिथ ने भी इस मत का जो है समर्थन किया। डॉक्टर ए एल श्रीवास्तव के अनुसार इसमें विरोधी तत्वों का मिश्रण था। ईश्वरी प्रसाद मोहम्मद बिन तुगलक को पागल नहीं मानते। उनके अनुसार ईश्वर प्रसाद, ईश्वरी प्रसाद ने मनोवैज्ञानिक इतिहास का उपयोग किया है। उसकी असफलता का कारण उसका निजी व्यक्तित्व था, उसे अभागा, आदर्शवादी, खूनी कहा गया। मोहम्मद बिन तुगलक ने अपने शासन के अंत में हताश होकर ये कहा कि मेरा साम्राज्य जो है रुग्ण हो गया है, ये किसी उपचार से ठीक नहीं होता। अभी यहाँ पे कुछ अन्य तथ्य जैसे कि मोहम्मद बिन तुगलक बहुत ही अच्छी श्रुति लेखक था और दिल्ली सुल्तानों में सबसे अधिक पढ़ा लिखा था। शेख नसरुद्दीन चिराग दिल्ली सुल्तान के विरोधियों में से एक था। आगे देखते हैं, बर्नी के अनुसार मोहम्मद बिन तुगलक का साम्राज्य बारह मुख्य भागों में बटा हुआ था, परंतु वास्तव में तुगलक साम्राज्य जो है तेईस प्रांतों में बटा था। अफ्रीकी यात्री इब्ने इब्ने बतूता उसके काल में भारत आया। सुल्तान ने इसे दिल्ली का काजी नियुक्त किया और बाद में कुछ मन मुटाव के कारण इब्ने बतूता को जेल में भी डाल दिया। इब्ने बतूता के अनुसार तुगलक साम्राज्य जो है तेईस प्रांतों में बटा हुआ था। तेरह सौ इकतालीस में उसके दरबार में चीन के सम्राट तोगन तिमुर ने भी एक शिष्ट मंडल बौद्ध मंदिरों को देखने व उनके रख रखाव हेतु भेजा था। 1342 में इब्ने बतूता को मोहम्मद बिन तुगलक ने अपना राजदूत बनाकर चीनी सम्राट तोगन तिमुर के दरबार में भेजा। इब्ने बतूता ने इस काल की घटनाओं का वर्णन अपनी पुस्तक रेहला में किया था। वह पहला प्रथम मुसलमान था जिसने चीन, ईरान, मिस्र और सीरिया आदि देशों के साथ जो है वैदेशिक संबंध स्थापित कर राजदूतों का आदान प्रदान किया, अर्थात एशिया एवं अफ्रीकी देशों के साथ सांस्कृतिक संबंधों का आरंभ किया। 1328 में संस्कृत में रचित सरबन शिलालेख से उसे पृथ्वी के सभी सम्राटों में मुकुट का मोती कहा गया।
इब्न बतूता ने मोहम्मद बिन तुग़लक़ के साम्राज्य के लिए हिंद तथा सिंध शब्द का प्रयोग किया है। सुल्तान ने उश्र व ज़कात को छोड़कर शेष सभी कर समाप्त कर दिए थे। उश्र और ज़कात को छोड़कर सभी कर समाप्त कर दिए थे। योग्यता के आधार पर नियुक्ति व नस्ल व वर्ग भेद की समाप्ति मोहम्मद बिन तुग़लक़ के समय में चरमोत्कर्ष पर पहुँच गई। उसके अमीर वर्ग में खानदानी अमीरों के अतिरिक्त मंगोल, विदेशी एवं हिंदू भी थे। विदेशी अमीरों को एजाज कहा जाता है। मोहम्मद बिन तुग़लक़ ने अलाउद्दीन की तरह योग्यता के आधार पर ही पदों को आवंटित किया तथा भू राजस्व की दर पचास प्रतिशत रखी थी। न्याय व्यवस्था में विधि की समानता का सिद्धांत लागू किया था। सुल्तान ने इक्ताओं की आय व्यवस्था, आय व्यय का हिसाब रखने के लिए एक रजिस्टर तैयार किया जिसमें हश्म ए बही लास्ट कहा गया। मुक्ता यानी कि अमीर से राजस्व वसूली का अधिकार छीनकर वली उल खराज नामक नए पद का सृजन करके उसे दिया। बलि एवं अमीर के पद को पृथक पृथक किया और मोहम्मद बिन तुग़लक़ ने ही सर्वप्रथम राजस्व वसूली को ठेके पर देने की इजारेदारी प्रथा प्रारंभ की थी। मोहम्मद बिन तुग़लक़ ज्योतिषी, गणित एवं चिकित्सा शास्त्र का बहुत बड़ा विद्वान था। वह एक अच्छा कवि व संगीत प्रेमी था। मोहम्मद बिन तुग़लक़ ने दास प्रथा को प्रश्रय नहीं दिया। मोहम्मद बिन तुग़लक़ और अकबर दोनों गंगा नदी का पानी पीते थे। यहाँ से जो है क्वेश्चन भी पूछा गया है, इसलिए यहाँ पर दे दिया गया है इसको। अब ये फिरोज वाला जो है हम अगले उसमें करेंगे तो हमारा ये कंप्लीट हो जाएगा। तो I hope आपको ये वीडियो पसंद आया हो। पसंद आया तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और आप मुझे अनअकैडमी पर भी फॉलो करें। और अगर आप उसका सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं तो आप वहाँ पर मेरा वाला कोड लगाएंगे तो आपको निश्चित रूप से जो है फ़ायदा मिलेगा और वहाँ पे सारे टीचर आपको मिल जाएंगे अच्छे से डिटेल में पढ़ने के लिए, लेकिन आपको कोड यही लगाना होगा। तो मिलते हैं हम अगले वीडियो में। पूरा वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद।